दुनिया में हर इनसान का एक सपना होता है कि उसके पास अपनी एक कार हो जिसमें बैट कर वो अपने परिवार के साथ घूम सके ऐसे में कई कमपनियों ने बहुत सस्ते में कार को मार्केट में लॉंच किया जिससे कि लोगों का सपना पूरा हो सके लेकिन इसी बीच कई कमपनियों ने कुछ अलग करने के चक्कर में ऐसी अजीवों गरीब कार बना डाली जिसे देख के ही लोगों की आखे फटी की फटी रह जाती है ऐसे ही पांच कारों के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं जिसे देखते ही आप हैरान हो जाएंगे दोस्तों इन लक्जरियस एक्स्पेंसिब और मोश्ट अमेजिंग कारों के बारे में डीटेल में जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले नमबर एक टेसला साइबर ट्रक टेसला के सीईओ एलोन मस्क ने नवंबर 2019 में अपने पहले एलेक्ट्रिक ट्रक को दुनिया के सामने लांच किया दोस्तों बाहर से ये ट्रक देखकर ऐसा लगता है जैसे किसी मूवी से निकल कर आया हूँ लेकिन भविस्ते में इस कार की खाशियत को देखते हुए 25 लाग की सुरुवाती कीमत वाले इस ट्रक को धाई लाख लोगों ने तुरंत प्री ओर्डर तक कर दिया है दोस्तों ये पूरी तरीके से एलेक्ट्रिक बैटरी पे चलने वाला साइबर ट्रक है जो एक बार फुल चार्ज होने पर 400 से 800 किलोमिटर की दूरी 170 किलोमिटर प्रतिगंटा की रफ्तार से तै कर सकेगा दोस्तों ये ट्रक 100 किलोमिटर की रफ्तार सिर्फ 6 मिनिट में पकड़ सकता है टेसला साइबर ट्रक में 6 लोग बैट सकते हैं और ये ट्रक 3500 किलोगराम का वजन भी उठा सकता है डेमो के दोरान उस पर हथोड़े से मार कर दिखाया गया लेकिन फिर भी इस पर खरोच तक नहीं आई अलाकि बुलेट प्रूफ किड़कियों पे जब स्टील बॉल फेकी गई तो वो तूट गई और इसकी वज़ा से ऐलान मस्क काफी सरमिंदा भी हुए दोस्तो 2022 तक ये ट्रक अमरिका की सडकों पर दिखने लगेगा अपने लग्जरियस और एक्स्पेंसिब कारों के लिए मसहूर रॉल्स रॉयस ने एक सांदार विजन नेक्स्ट हंडर्ड डिजाइन पेस किया है दोस्तो इस कार के दौरा कमपनी ने 100 साल बाद आने वाली कारों के बारे में सोचा है जबकि ज़्यादतर कमपनियां अगले 10 साल के बारे में ही सोच पाती है दोस्तो ये कार इतनी बड़ी है कि इससे क्रूज सिप उन विल्स तक कहा जाने लगा है खासकर सामान रखने के लिए जो इसमें स्पेस दिया गया है वो इसके आकरशन का मुख्य केंद्र है ये करीब 19.4 फिट लंबी सेल्फ ड्राइब कार है ये कार सिल्क से बनी सोफा वर्चुल असिस्टेंट आर्टिफिसल इंटेलिजेंस जैसे हाई फीचर से लैस है दोस्तो इसका डोर मेकनिजम कमाल का है पैसेंजर बाहर निकलने से पहले ही पूरी तरीके से खड़ा हो पाता है दोस्तो इस कार का एक यूनिट बनाने में 10 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का खर्च आया था दुनिया भर में अपनी शांदार कारोक लिए मसहूर टोयोटा कमपनी ने बेहदी शांदार और आधुनिक तकनीकी से लैस टोयोटा फन वियाई आई पेस किया है दोस्तो कमाल कलुक और अस्चरिजनक फीचर से लैस ऐसी कार निश्चित याज से पहले आपने नहीं देखी होगी दोस्तो ये किसी भी आम कार से बहुत अलग है इस कारण में कमपनी ने वी आई आई यानि की विकल इंटरनेट इंटर एक्टिविटी तकनीक का परियोग किया है हलाकि ये एक कंसेप्ट कार है लेकिन कमपनी का दावा है कि जल्द ही इस कार को लांच किया जाएगा दोस्तो इस कार की पूरी बॉड़ी टच स्क्रीन है जिसको बाहर से भी आप अपरेट कर सकते हैं आप उसमें बिल्कुल वैसे ही वाल पेपर भी सेट कर सकते हैं जैसे आप अपने फोन में करते हैं यानि कि जब जैसा चाहे वैसा रंग आपको मिल सकता है दोस्तो इस कार में टोयोटा ने वायरलेस चार्जिंग का भी परियोग किया है जैसे आप एक एक फिक्स एरिया में खड़ा करके अपनी कार को चार्ज कर सकते हैं इस कार में तीन सीट दी गई है जिसमें दो सीट आगे की तरफ और एक सीट पीछे की तरफ है जसे पर तीन ब्यक्ति आराम से बैठ सकते है नमबर चार, हुंड़ई एलिवेट दोस्तो हुंडई गंपनी इस कार पर तीन साल से काम कर रही है हुंडई ने इस कार को एलिवेट कंसेप्ट नाम दिया है इस कार की खाशियत ये है कि ये कार नकेबल अपने पहियों पे चल सकती है बलकि अपने पैरों पे दोड़ भी सकती है अंदई ने इस कार में पहियों के साथ साथ पैर भी लगाए है जो इसे उबर, खाबर और पथलीरे रस्तों पर चलने में मदद करेगी हलागे अभी company ने इस car का concept version ही launch किया है production version के लिए अभी आपको इंतजार करना पड़ सकता है इस car को इस तरीके से तयार किया गया है कि अपातकाल के स्थिती में ये अपने आप में परियाप्त बदलाओ भी कर सकती है दोस्तो आज के समय में बढ़ते ट्राफिक की वज़े से सडकों का जाम होना आम बात है इसी परिशानी से निजात पाने का तरीका इस car के पास है दोस्तो ये car देखने और सुनने में किसी सपने जैसी लगेगी लेकिन ये सत प्रतिसत सच है अभी ये तकनीकी सुरुवाती दोर में है लेकिन बहुत जल्द ये car लोगों के लिए मार्केट में उपलब्द होगी एरो मॉबिल एक इंटिग्रेटेड एरक्राफ्ट होने के साथ साथ एक पूरी तरीके से चार चक्के वाली car भी है यानि कि इससे न सिर्फ आप चल सकते हैं बलकि उड़ भी सकते हैं दोस्तों उमीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ऐसे और वीडियोच के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए बहुत सुक्रिया